कमाल का जबरदस्त प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों। आज का इस वीडियो में हम एक ऐसा प्रोजेक्ट फाइल के बारे में बात करेंगे दोस्तों। कोई सिंपल सा ठीक है, नॉर्मल प्रोजेक्ट नहीं है, sketchware प्रो का प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, लेकिन कोई सिंपल सा प्रोजेक्ट फाइल नहीं है। ये काफी ज्यादा बड़ा है, एडवांस है और प्रो एकदम तगड़ा लेवल का प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों। आपको जो है ना 110% पसंद आएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको बहुत सारा अलग-अलग नया-नया एक्टिविटीज देखने के लिए मिलेगा। आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है ये प्रोजेक्ट फाइल और इंपॉर्टेंट भी है दोस्तों। मैं रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, आप जो है इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए, तभी जाके आपको सब कुछ एकदम अच्छे तरीके से पता चल जाए। ठीक है, दो प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, एक एडमिन पैनल और एक यूजर पैनल है। वॉलपेपर स्टोर, आप जो है इसमें वॉलपेपर वगैरह अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताया दोस्तों, आप इसको बिल्कुल भी एक नॉर्मल प्रोजेक्ट फाइल समझने की गलती ना करें, ये एडवांस प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों। आप जरूर वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको पता चल जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज का ये नया वीडियो में आपका बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो चलिए दोस्तों, आज का इस वीडियो को लाइक करते हुए स्टार्ट मारते हैं।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए, मार दीजिए, एक बार मार दीजिए।
तो दोस्तों आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम क्रेडिट दे देते हैं, आप जो है इन्हें सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, फुल सपोर्ट कीजिएगा ये प्रोजेक्ट फाइल के लिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वॉलपेपर स्टोर, ये एक यूज़र पैनल है दोस्तों, उसके बाद ये एडमिन के लिए है वॉलपेपर स्टोर एडमिन। ठीक है दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट फाइल है इस विषय में कुछ स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए ये किस तरह का वॉलपेपर का प्रोजेक्ट फाइल है। ये देखिए दोस्तों, ये कुछ स्क्रीन शॉट है दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। ठीक है, आप जो है यहाँ पर अलग-अलग आपको कैटेगरी दिया गया है, आप यहाँ पर वेरीफाई आप टिक देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद आप जो है हार्ट दे सकते हैं, मतलब लाइक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन शो कर रहा है। ठीक है, आप जो है यूज़र आप यहाँ पर देख सकते हैं यूज़र का दोस्तों, आप जो है यहाँ पर कैटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद सेटिंग, डिलीट, वेरीफाई, प्रोफाइल में आप शेयर कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, इसका इन्फो चेक कर सकते हैं। ठीक है, आ, बहुत कुछ दिया गया है। ये प्रोफाइल है दोस्तों, प्रोफाइल आप देख सकते हैं आपने कितना वॉलपेपर आपने अपलोड किया है, लाइक्स आप देख सकते हैं, डाउनलोड आप यहाँ पर दोस्तों चेक कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, व्यूज़ देख सकते हैं। ये वॉलपेपर का दोस्तों यहाँ पर सेटिंग दिया गया है और यहाँ पर एक नेविगेशन ड्रॉयर भी आपको मिलता है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सर्च यूज़र, आप जो है यहाँ पर यूजर्स को सर्च कर सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आप बैच, यूज़र बैच आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं। ब्लॉक यूज़र प्रोफाइल आप जो है ब्लॉक कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं, मतलब जो है यूज़र को वेरीफाई बैच दे सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और बाकी दोस्तों हम जो है प्रोजेक्ट फाइल में चलते हैं और ये देखिए ये प्रोजेक्ट फाइल है। सबसे पहले दोस्तों हम जो है एडमिन पैनल को ओपन करते हैं और आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं सेंड नोटिफिकेशन, आप नोटिफिकेशन सेंड कर सेंड कर सकते हैं, अपडेट सेंड कर सकते हैं, वेरीफाई यूजर्स, ब्लॉक यूजर। दोस्तों इसमें जो है आपको फायरबेस को, डाटाबेस को कनेक्ट कर लेना है सेम, ठीक है। सेम आईडी आपको यहाँ पर एंटर करना है जो आपने यहाँ पर एंटर किया है, ये दोनों में आपको सेम डाटाबेस इस्तेमाल करना है, ठीक है। डाटाबेस का आईडी आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पर जो फायरबेस का डाटाबेस का आईडी वगैरह जो कुछ भी है आपको सेम इसमें एंटर करना है। और बाकी दोस्तों मैं आपको ये दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट फाइल है। आप यहाँ पर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद ये मेन है और यहाँ पर स्टार्ट आप देख सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं। ये नो इंटरनेट कनेक्शन के लिए दिया गया है। ये परमिशन दोस्तों आप जो है परमिशन के लिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। आप लॉगिन कर सकते हैं, उसके बाद रजिस्टर कर सकते हैं अपना अकाउंट। आप यहाँ पर जो है अपना प्रोफाइल पिक्चर दे सकते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर मेनू दिया गया है, ठीक है, अलग अलग। तो बाकी दोस्तों हम जो है यहाँ पर अपलोड के लिए दिया गया है, आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं जो है ना डायरेक्ट ही आपको यहाँ पर इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। ये जो प्रोजेक्ट फाइल है मैं आपको डायरेक्ट इंस्टॉल करके इसमें अकाउंट वगैरह बना के वॉलपेपर अपलोड करके दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से आपको समझ में आए, ठीक है। ज़बरदस्त प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, आपको ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो को बिना स्किप करके दोस्तों आप जो है पूरा लास्ट तक देखिए। और ये दोनों प्रोजेक्ट फाइल, ये यूज़र पैनल, उसके बाद एडमिन पैनल, ठीक है, ये जो वॉलपेपर स्टोर स्टोर का दो प्रोजेक्ट फाइल है। अगर आप ये दो प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में एक बार आप चेक कर लीजिए, वहाँ पर आपको सारा जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। आप वहाँ पर दोस्तों ये प्रोजेक्ट फाइल को सॉरी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। थोड़ा सा ये मेरा हाथ लग गया दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बिल्ड APK, मतलब हमारा जो APK है सक्सेसफुली दोस्तों यहाँ पर आ, ये देखिए, हम इसको इंस्टॉल करते हैं दोस्तों, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर दिखाया कोई भी एरर हमें देखने के लिए नहीं मिला। और बाकी दोस्तों हम जो है एडमिन पैनल को भी दोस्तों हम जो है इंस्टॉल कर लेते हैं। ये रहा हमारा एडमिन ये प्रोजेक्ट फाइल, हम दोस्तों इसे भी इंस्टॉल कर लेते हैं। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। आप देख सकते हैं कोई भी एरर हमें देखने के लिए नहीं मिल रहा है। और दोस्तों मैं जो sketchware प्रो का इस्तेमाल कर रहा हूँ वो कौन सा वर्जन इस्तेमाल कर रहा हूँ वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए दोस्तों, ठीक है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, कोई भी आपको एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। आप ये देखिए, ठीक है, कोई भी आपको एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा और ये सक्सेसफुली दोस्तों इंस्टॉल करने के लिए बोलेगा, बिल्ड हो जाएगा दोस्तों। थोड़ा सा, थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा सा समय लग, ये देखिए बिल्डिंग APK आप देख सकते हैं दोस्तों। अभी जो है हम इसको इंस्टॉल करेंगे, ये देखिए। और दोस्तों मैं आपको प्रोग्राम इन्फो चेक करवा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं R C zero four mini F I twenty six, तो ये वाला वर्जन का इस्तेमाल मैं कर रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास ये दो प्रोजेक्ट, अ, फाइल दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो हम इसको ओपन करते हैं दोस्तों। अ, ये देखिए ये जो है ओपन हो गया है दोस्तों। काफ़ी ज़बरदस्त इसका वेलकम स्क्रीन था दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसका जो एनिमेशन है काफ़ी ज़बरदस्त बनाया गया है दोस्तों। आप यहाँ पर जो है स्टार्ट करने के लिए बोल रहा है, इसका पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर परमिशन आपको देना पड़ेगा, तो आप इसको अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ पर परमिशन एक्सेस, ठीक है, तो परमानेंट परमिशन दोस्तों सॉरी ऑलरेडी एक्सेस हो चुका है। यहाँ पर कंटिन्यू इन लॉगिन, तो आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा दोस्तों। आप चाहे तो यहाँ पर रजिस्टर भी कर सकते हैं, इसका पर क्लिक कीजिए। आप देख सकते हैं सिलेक्ट ए प्रोफाइल पिक्चर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर यूज़र नाम, ईमेल आईडी, पासवर्ड डाल, डाल के दोस्तों आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर लेना पड़ेगा। तो फिलहाल दोस्तों मेरे पास जो है ऑलरेडी अकाउंट है, तो यहाँ पर मैं उसको ओपन करता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जो है ना आप जो है दोस्तों पासवर्ड के लिए आप देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। और थोड़ा मिस्टेक हो गया दोस्तों, यहाँ पर मैं पासवर्ड को दोस्तों इंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमने जो है पासवर्ड को एंटर कर दिया है। और आप यहाँ पर दोस्तों इसका एनिमेशन देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त प्रोजेक्ट फाइल दोस्तों मैंने आपको बताया था। और यहाँ पर दोस्तों ये वाला जो वॉलपेपर है ना, इसको मैंने ही अपलोड किया था। ये देखिए, ये देखिए, इसका ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो ये कलर में चेंजेस हो जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद ये पर यहाँ पर एक ड्रॉयर दिया गया है, काफ़ी खूबसूरत ड्रॉयर दिया गया है, आप इसको कट कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद ये देखिए, आप वॉलपेपर को लिस्ट वॉलपेपर अपलोड कर सकते हैं, इसका पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप जो है यहाँ पर वॉलपेपर को इसका पर क्लिक करके आप जो है वॉलपेपर को अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप वॉलपेपर का नाम दे सकते हैं दोस्तों, आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ पर 15 लेटर ही आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका इमेज का साइज, हाइट ये ऑटोमेटिकली पिक हो जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर एंटर करने का जरूरत नहीं है, आप इस तरीके से अपना वॉलपेपर को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आप जो है यहाँ पर वॉलपेपर को दोस्तों आप जो है सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ओके दोस्तों, उसके बाद हम यहाँ पर आ, दोस्तों देख हम देखते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर क्या है, माई प्रोफाइल, आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये जो है हमारा प्रोफाइल फोटो है दोस्तों। और यहाँ पर हमने दे, देख सकते हैं वॉलपेपर वन पीस वॉलपेपर हमने अपलोड किया है, लाइक जो है जीरो है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड देख सकते हैं, और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको डाटाबेस का डाटा यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन का भी डाटा यहाँ पर आपको शो कर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये हमने एक ही वॉलपेपर को अपलोड किया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वॉलपेपर है, इसका पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो है डाउनलोड कर सकते हैं, इसका इन्फॉर्मेशन आप जो है चेक कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद ये जो है आप वॉलपेपर आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, होम, लॉक एंड बोथ आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक छोटा सा एक आपको एक ऑप्शन शो कर रहा होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप जो है इसको शेयर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, ठीक है। आप इसका पर क्लिक करके दोस्तों आप जो है इसको एडिट कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए शेयर कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर जो है यूज़र का नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसका लोगो है यहाँ पर। उसके बाद उसका जो है बैज भी आपको यहाँ पर शो कर रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन शो कर रहा है, आप जो है नोटिफिकेशन भी आप देख सकते हैं। वो आप कहाँ से देख सकते हैं मैं भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको दोस्तों सेटिंग दिया गया है, ये देखिए सेटिंग दिया गया है, आप प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। उसके बाद सेटिंग देख, देख हम देखते हैं यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन सेटिंग आप देख सकते हैं। आप नोटिफिकेशन को जो है आप लाइक नोटिफिकेशन, सिस्टम नोटिफिकेशन, आप जो भी चाहिए आपको यहाँ पर आप बंद ऑन कर सकते हैं। आप साइन आउट कर, आप जो है लॉग लॉग आउट कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है साइन आउट का। उसके बाद चेक फॉर अपडेट का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद profile edit, sorry edit profile का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आप अपना प्रोफाइल को यहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं। और भी बहुत कुछ इसके अंदर आपको दिया गया है। आप यहाँ पर दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ, इसको मैं क्लोज करता हूँ। एडमिन, एडमिन जो ऐप है वो भी मैं आपको ओपन करके दोस्तों दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए आप जो है यहाँ पर सेंड एरर लिस्ट, मतलब जो भी आपका बग एरर आता है वो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप जो है यूज़र को यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, आप ये वाला यूज़र को यहाँ से अगर आप चाहते हैं तो ब्लॉक करना, तो ये देखिए ये ब्लॉक हो गया। यहाँ पर टोस्ट मैसेज शो कर रहा है और यहाँ पर दोस्तों आपको नोटिफिकेशन भी आ जाता है दोस्तों, आपका जो है ऐप जो है ब्लॉक कर दिया गया। आप यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, एक मिनट, ये जो है हमारा ऐप है, ये देखिए, ये देखिए ये ब्लॉक हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये ब्लॉक हो गया है। आप चाहे तो इसको यहाँ से आप अनब्लॉक भी दोस्तों जो है कर सकते हैं, ठीक है। हम दोबारा ओपन करते हैं दोस्तों, इसको ओपन करते हैं और ये देखिए ये ओपन हो गया है, ठीक है। आप चाहे तो यूजर को ब्लॉक कर सकते हैं दोस्तों, उसके बाद आप जो है अनब्लॉक भी कर सकते हैं, उसको खोल भी सकते हैं। उसके बाद और क्या क्या है दोस्तों हम यहाँ पर देख लेते हैं। आप जो है नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हैं, आप जो है एक साथ ऑल सभी यूजर्स को नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हैं। अगर आप पार्टिकुलर एक ही यूजर को नोटिफिकेशन सेंड करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर हाई लिखता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ठीक है, सॉरी ये मैं लिख देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं इसको सेंड कर देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन दोस्तों आ गया है। आप जो है यहाँ पर आप देख सकते, सॉरी मैं दोबारा सेंड करता हूँ दोस्तों।
ठीक है, मैं दोस्तों सॉरी दोबारा सेंड करता हूँ। हाय हेलो, और ये देखिए ये नोटिफिकेशन यहाँ पर दोस्तों शो कर रहा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जो है अपडेट के लिए कर सकते हैं। आप जो है यूज़र को आप जो भी बैच देना चाहते हैं आप यहाँ पर दोस्तों दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा आपने कौन सा वाला बैच आपने यूज़र को दिया है, आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, ठीक है। और ये हमारा दोस्तों कोई भी एरर आता है तो आपके पास यहाँ पर एक डिबग डिबग के लिए आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है, आप इसको सबमिट रिपोर्ट कर सकते हैं। देखिए ये क्रैश रिपोर्ट है, आप इसको सबमिट कर सकते हैं। जो भी आपका कंप्लेन है यहाँ पर लिख करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप ऐप को रिस्टार्ट कर रिस्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर जो भी सेंड किया हुआ रिपोर्ट है यहाँ पर शो होना चाहिए, यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, अच्छे से चेक करना पड़ेगा शायद। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कोई भी एरर नहीं है। ये अच्छे तरीके से 100% एकदम क्लियर तरीके से ये जो है काम कर रहा है और बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट फाइल है, बहुत ही एडवांस प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, ठीक है। और हाँ दोस्तों, अगर आप नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो इस बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। तो दोस्तों आप जो है इसका, ये देखिए, ये देखिए, ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं। जो भी आपका नोटिफिकेशन आया है दोस्तों आप यहाँ पर दोस्तों उसको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं, उसको कट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप क्लियर कर दीजिए दोस्तों। आप जो है मैंने सारा नोटिफिकेशन को क्लियर कर दिया है, तो आप क्लियर भी कर सकते हैं।
दोस्तों ये प्रोजेक्ट फाइल के अंदर और भी बहुत सारा ऑप्शन है, दिखाने जाऊंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और दोस्तों और भी बहुत सारे ऑप्शन मिसिंग है, ठीक है दोस्तों। बाकी जो है ना आप इसको खुद ही डाउनलोड कीजिए, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, आपको ये दोनों प्रोजेक्ट फाइल का downloading link मिल जाएगा। यूजर प्रोजेक्ट फाइल, उसके बाद एडमिन का भी, दोनों प्रोजेक्ट फाइल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। आप जो है डाउनलोड कीजिए, ठीक है। अपना sketchware Pro में इंस्टॉल कीजिए, चेक कीजिए, सीखिए, जानिए। इसके अंदर आपको बहुत सारा नया नया एक्टिविटीज मिल जाएगा, कैसे काम कर रहा है, कैसे बनाया गया है, ठीक है। कस्टम ब्लॉक्स वगैरह, कोडिंग वगैरह क्या गया है, आप देखिए, सीखिए। उसके बाद आप अपने लिए इससे भी अच्छा प्रोजेक्ट फाइल बना सकते हैं दोस्तों। तो ज़रूर चेक कीजिए, कोई भी क्वेश्चन है आपका, कोई भी सवाल है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपके लिए हर रोज इस तरह का इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का जबरदस्त और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।